एक ब्रश्ट व्यक्ति को अपना क्लीन चिट दिया अपने प्रेस के उद्वोधन में उन्होंने ये घोशना की कि सतेंद्र जैन के खिलाफ जो भी आरोप हैं वो सारे के सारे आरोप तठ्थियों से बहुत दूर हैं अपने आपको जज की उपाधी देते हुए अर्विन केजिवाल जी ने सतेंद्र जैन को जनता की अदालत में बरी कर दिया इसलिए आज मैं विवश हूँ कुछ प्रश्न पूछने के लिए मेरा पहला प्रश्न भाजपा की एक करेकरता होने के नाते क्यार्विन केजिवाल इस बात को इंकार कर सकते हैं नकार सकते हैं कि सतेंद्र जैन ने चार शेल कंपनीज के अपने परिवार के कुछ सदस्यों के माध्यम से 16 करोड 49 लाख 56 शेल कंपनीज के माध्यम से हवाला ओपरेटर्स के सहयोग से साल 2010 से लेकर साल 2016 तक साल 2010 से लेकर साल 2016 तक मनी लॉंडरिंग की मेरा दूसरा प्रश्ण के जिवाल जी क्या ये सत्य है के सतेंद्र जैन ने स्वयम डिकलेर किया कि उन्होंने मनी लॉंडरिंग की 16 करोड 49 लाख की इंकम डिस्क्लोजर दोहजार सोला के अंतरगत जिसके माध्यम बने अंकुष जैन और वैभव जैन साल दोहजार सोला में के जिवाल जी क्या ये सत्य है कि प्रिंसिपल कमिशनर अव इंकम टैक्स ने इस बात को रिजेक्ट किया कि 16 करोड 49 लाख के सही मालिक न वैभव जैन थे न अंकुष जैन थे बलकी इस काले धन की मालिक स्वयम सतेंद्र जैन है के जिवाल जी से मेरा चौथा प्रश्ण क्या ये सत्य है कि डिविजिन बेंच दिली हाई कोट ने इक्किस आठ दोहजार उन्नीस के अपने ओडर में ये कन्फॉर्म किया इस बात की पुष्टी की कि सतेंद्र जैन के जिवाल जी के ना सिर्फ सरकार में मंत्री उनके परम्मित्र उनके सहयोगी ने मनी लॉंडरिंग की सोला करोड उन्तालिस लाग की अगर के जिवाल जी के पास कोट के इस दस्तावेज की कोई कॉपी नहीं है भारतिय जनता पाटी के कारेकर्टा विधिवत बड़े सम्मान के साथ ये कॉपी ओडर की उन्हें भेज सकते हैं मेरा पांचवा प्रश्ण क्या ये सत्य है के जिवाल जी कि सतेंद्र जैन शेल कंपनीज के मालिक हैं उन शेल कंपनीज का नाम है एंडो मेटैली इंपेक्स प्राइविट लिमिटेड अकिंचन डेवलापर्स प्राइविट लिमिटेड परियास इंफो स्लूशन्स प्राइविट लिमिटेड मंगल यतन प्रोजेक्स प्राइविट लिमिटेड और ये कंपनिया वो अपनी धर्म पत्नी जी के साथ शेर होल्डिंग के माध्धम से कंट्रोल करते हैं एक और कंपनी जे जे आईडील इस्टेट लिमिटेड इसमें मिजॉरिटी शेर होल्डिंग सतेंद्र जैन की उनके परिवार की उनकी धर्म पत्नी की जिसको कल केजरिवाल जी प्रेस के माध्धम से धांडस बंधा रहे थे कि भावी जी डरने की जरूरत नहीं है यह केजरिवाल जी के शब्द थे क्या यह सत्य है मेरा छटा प्रश्ण कि सतेंद्र जैन ने दो सो बीघा जमीन दो सो बीघा जमीन कराला और चंडी निजामपूर पुधम नौर्थ और नौर्थ वेस्ट दिल्ली के इलाके में अनाथ्राइस्ट कॉलिनीज के संदर्व में इस काले धन के माध्यम से दो सो बीघा जमीन का मालिकाना हक इन शेल कंपनियों के माध्यम से क्या सत्य इंद्र जैन की ओनर्शिप में बेनिफिट में आया मेरा सात्वा प्रश्ण क्या ये सत्य है कि जो दो सो बीघा की जमीन है वो उन अनाथ्राइस्ट कॉलिनीज के आसपास है जिसके संदर्व में मंत्राले सतेंद्र जैन जी का और आम आदमी पार्टी के माध्यम से क्या ये कारण बना कि वो अनाथराइस्ट कॉलिनीज रेगुलराइस हुए मेरा आठवा प्रश्ण के जिवाल जी क्या ये सत्य है कि सतेंद्र जैन आज प्राइम अक्यूस्ड है चार्ज शीट में प्रेवेंशन अफ करप्शन अक्ट के तहत मेरा नौवा प्रश्ण के जिवाल जी क्या ये सत्य है कि सोला करोड उन्तालिस लाग मनी लॉंडरिंग की जो सतेंद्र जैन जी की इंकम है उस पर इंकम टैक्स डिपार्टमंट टैक्स लगाए ये प्रस्ताव स्वयम सतेंद्र जैन की कंपनीज का था मेरा आखरी प्रश्ण जिस सतेंद्र जैन ने स्वयम स्वीकार किया कि सोला करोड उन्तालिस लाग मनी लॉंडरिंग हवाला उपरेटर्स के माध्यम से की गई उन कंपनीज में जिन में सतेंद्र जैन और उनके परिवार की भागिदारी है केजरिवाल जी क्या वो व्यक्ति आज भी आप द्वारा संचालित सरकार का मंत्री बना रहना चाहिए कल केजरिवाल जी ने अपने प्रेस के वक्तव्य में कहा रश्टाचार मतलब देश के साथ गद्दारी केजरिवाल जी विनम्रता से मेरा अंतिम सवाल क्या देश के गद्दार को पना दे रहे है